हेलो दोस्तों, कुर्ती के गले का डिज़ाइन बनाएंगे। कुर्ती मैं पहले से काट के रखा हूँ, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है। ये बैक है और ये बाजू है, ये फ्रंट पार्ट है। अभी इसको साइड में रखेंगे। ये बकरम मैं काट के रखा हूँ। बकरम की चौड़ाई है बारह इंच, लंबाई है इसकी सात इंच। बकरम को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। गले की चौड़ाई है आठ इंच, तो चार पर निशान लगाएंगे। और गले की लंबाई चार इंच रखेंगे। यहाँ भी चार इंच का निशान लगा देंगे और यहाँ भी चार इंच का निशान रहेगा। ये जो निशान लगाए हैं तैयारी का निशान है, इसमें मार्जिन नहीं रखना है। इंच पटरी की मदद से निशान को सीधा लगा लिया हूँ। कोने पर इस तरह से गोल कर लेंगे। यहाँ पर राउंड में निशान लगाना है। निशान को मैं लगा लिया हूँ। एक इंच का निशान यहाँ लगाएंगे। पट्टी पर इस तरह से निशान एक इंच का चारों तरफ लगा लेंगे। निशान पर इस तरह से कटिंग कर लेंगे। इसी तरह अंदर साइड में जो निशान लगाए हैं उस पर भी कटिंग कर लेंगे। गले की पट्टी को काट के तैयार कर लिया हूँ। ये पैटर्न लिया हूँ, एक इंच लंबाई और एक इंच चौड़ा में पैटर्न को काट लिया हूँ। पैटर्न को बीच सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद एक साइड में कोने को गोल कर देना है। इस तरह से मैं कोने को गोल कर दिया हूँ। पैटर्न को फोल्ड करके गले की पट्टी के बीच सेंटर में रखेंगे और इस तरह से निशान को लगा लेंगे। पैटर्न के किनारे निशान को लगाना है। पैटर्न को अब खोल देंगे और निशान में बिल्कुल सटा के दूसरा निशान इस तरह से लगाएंगे। पूरे पट्टी पर इसी तरह निशान को लगाना है।
पट्टी पर मैं इस तरह से निशान को अब लगा लिया हूँ। अब ठीक निशान पर हम कटिंग कर लेंगे। जिस तरह से मैं निशान को ऐसे गोल में लगाया हूँ, ठीक उसी तरह निशान पर कटिंग कर लेंगे। इस बकरम को कपड़े पर सटा लूँगा। मैं एक्स्ट्रा कपड़े को काट के निकाल दिया हूँ, आधा इंच मार्जिन छोड़ा हूँ, उसको फोल्ड करके प्रेस कर लेना है। इस तरह से पलट लेंगे इसे और बीच सेंटर में निशान लगाएंगे। बीच सेंटर में निशान लगाना ज़रूरी है। कुर्ती का ये फ्रंट पार्ट है, इसमें भी बीच सेंटर में निशान लगा लेंगे। दोस्तों, गला मैं छोटा बनाया हूँ, आप अपने अनुसार गला को छोटा बड़ा बना सकते हैं। बीच सेंटर में सिलाई लगा लेंगे। सिलाई इसलिए बीच सेंटर में लगाते हैं, गला को बनाने में परेशानी नहीं होगा। यहाँ पर मशीन को रोक देंगे और पीस को बाहर निकाल लेंगे। छोटा टाकी करके इस गले के डिज़ाइन को इस तरह से घुमा के बनाएंगे। अब एक बूट का मार्जिन छोड़ के एक्स्ट्रा कपड़े को काट के निकाल देंगे और जहाँ जहाँ कोना है वहाँ पे कट लगा लेंगे। इस तरह से कट लगा लेंगे। डिज़ाइन के लिए जो राउंड में सिलाई लगाए हैं, सिलाई से एक सूत मार्जिन छोड़ के बाकी कपड़े को काट के निकाल देंगे। इसको इस तरह से पलट लेंगे। पूरे डिज़ाइन को इसी तरह पलट लेना है। यहाँ पर नाखून लगा लें या प्रेस से प्रेस कर लें। मैं फ़िलहाल प्रेस करूँगा इस पर। अब मैं प्रेस कर लिया हूँ, इस पर मोती लगाऊंगा। इस तरह से मोती को लगाना है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे वीडियो मैं डेली अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूँ। बहुत अच्छा डिज़ाइन है।